Hello, good morning everyone. Madhya Pradesh daily current affairs में बात करेंगे 30 नवंबर से 1 दिसंबर तक के सारे महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइज हमारी ये कुछ आउटलुक है। मध्य प्रदेश का करंट अफेयर आपका अगस्त तक पूरा कवर हो जाएगा इससे, और 2500 एमसीक्यूज हैं, ये भी आप ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सिक्स्थ मंथ का एडिशन भी है, ये भी आप ले सकते हैं, सिक्स मंथ का एडिशन। इसके बाद जुलाई अगस्त दो और आपको लेने पड़ेंगे। अगला जो सिक्स्थ मंथ का एडिशन है वो हमारा जनवरी 2021 में लॉन्च होगा, जनवरी 2021 में, जिसमें आपके आगामी छह महीने का कवर हो जाएगा। इसके अलावा मंथली अगर आप लेना चाहें तो ये मंथली भी आपको मिल जाएगी। ये कुछ रामबाण नोट्स हैं, जीव विज्ञान के नोट्स हैं और विज्ञान की पूरी समरी है क्लास आठ से लेके दस तक की। इससे बहुत सारे प्रश्न आपको एज it is exam में देखने को मिल जाएंगे। कल दो प्रश्न हमने पूछे थे कि मध्य प्रदेश में आय के निम्नलिखित साधनों में से कौन सा साधन पंचायतों से संबंधित नहीं है। दूसरा था भारतीय आरक्षी सेवा यानी कि मध्य प्रदेश सेवा संवर्ग की प्रथम महिला अधिकारी कौन है। तो दो प्रश्नों के जवाब आए हैं। तो पहले का आंसर है प्रकाश कर वसूल। मध्य प्रदेश में कुल तेईस हजार नौ सौ बावन ग्राम पंचायतें हैं, राजस्व ग्राम की संख्या तिरपन हजार सात सौ अड़तीस है, जनपद पंचायतें तीन सौ तेरह हैं, जिला पंचायतें टोटल बावन हो गई हैं। पहले इक्यावन थी, अब ये बावन हो गई। मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को लागू हुआ था। 25 जनवरी को मध्य प्रदेश मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। दूसरे का आंसर है श्रीमती आशा गोपाल। श्रीमती आशा गोपाल एक सेवानिवृत्त भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी, सामाजिक कार्यकर्ता और कुशल लेखिका हैं। इन्होंने एक संगठन की शुरुआत की थी जो सड़क के जो बच्चे हैं उनके लिए कार्य करता है। ये मध्य प्रदेश की प्रथम सॉरी मध्य प्रदेश की प्रथम महिला आईएएस सरला ग्रेवाल थी। ठीक है, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला आईएएस। चलिए स्टार्ट करते हैं। कल आज के लिए आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्राचीन गुफाओं वाले पर्यटन का स्थान कौन सा नहीं है। दूसरा प्रश्न है, मध्य प्रदेश में अजंता की समान गुफाएं कौन सी हैं। दो प्रश्नों का जवाब आपको डिटेल में देना है। स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, जनजाति बैगा, भारिया और सहरिया के युवाओं में कंप्यूटर कौशल विकसित करने के लिए निम्न में से किस जिले में कौशल विकास केंद्र की स्थापना नहीं की जा रही है। ठीक है, ध्यान दीजिए, क्वेश्चन को थोड़ा सा टफ बनाने की कोशिश करिए। नहीं की जा रही है तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका झाबुआ। यहाँ पर बात करें, आपको पता होगा मध्य प्रदेश की जो तीन जनजातियां हैं, बैगा, भारिया और सहरिया, ये तीनों जनजाति मध्य प्रदेश की विशेष पिछड़ी जनजातियां घोषित की गई हैं। ठीक है, ये प्रश्न बनता है आपका एग्जाम में, ध्यान रखिए। और इन जनजाति के जो युवा हैं उनको कंप्यूटर में उनका कौशल विकसित करने के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए पांच कौशल विकास केंद्रों की स्थापना मध्य प्रदेश में की जा रही है। हालांकि ये आप पहले भी मैं आपको ये बता चुका हूं इसके बारे में। ठीक है, तो इसकी जो स्थापना है वो मंडला, डिंडोरी, छिंदवाड़ा, शहडोल और शिवपुरी। ठीक है, ये मैंने आपको 2019 में भी बताया था। ठीक है, और अभी फिर से ये न्यूज में आया है। न्यूज में क्यों आया है वो आपको अभी पता चल जाएगा। तो ये पांच जगह हैं, मंडला, डिंडोरी, छिंदवाड़ा, शहडोल और शिवपुरी। इनमें प्रति केंद्र की जो क्षमता है वो 100 विद्यार्थियों की होगी। मतलब पांच केंद्रों में टोटल 500 जो मतलब युवा हैं उनको कंप्यूटर में उनका कौशल विकसित किया जा सकेगा। और प्रत्येक पर, प्रत्येक केंद्र की स्थापना पर 30 करोड़ रुपए की राशि जो है वो खर्च करी जा रही है। मतलब टोटल जो इनकी वो कॉस्टिंग आएगी वो कितनी आएगी, 150 करोड़। प्रदेश में जनजाति वर्ग के हितग्राहियों को स्वयं का रोजगार स्थापित करने के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना, मुख्यमंत्री आर्थिक कल्याण योजना, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना संचालित की जा रही है। इस वर्ष इन योजनाओं में तिरपन सौ इक्यावन हितग्राहियों को स्वरोजगार के लिए ऋण दिलाने का कार्यक्रम तैयार किया गया है। पिछले वर्ष इन योजनाओं में सैंतीस सौ सैंतालीस प्रकरणों में करीब बानवे करोड़ रुपए उपलब्ध कराया गया था। ठीक है, ये आपका यहाँ का अभी का करंट अफेयर है। ठीक है, जनजाति वर्ग के युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रदेश में मुख्यमंत्री कौशल संवर्धन और मुख्यमंत्री कौशल्या संवर्धन योजना भी संचालित की जा रही है। इसके अंतर्गत पिछले वर्ष 5000 अनुसूचित जनजाति वर्ग के युवाओं को रोजगार उन्मुखी प्रशिक्षण प्रदान किया गया था। ठीक है, मतलब 5000 ऐसे लोगों को प्रशिक्षण प्रदान किया जा चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको, जैसे आपकी मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना है। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना 1 अगस्त 2014 को, ठीक है, लॉन्च करी गई थी। ऐसी ही एक है मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना। ये युवा मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना है। एक और बुक में मिलती है मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना, जिसकी, जिसको लॉन्च किया गया, किया गया था 11 अगस्त 2014 को। ठीक है, 11 अगस्त 2014 को। इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है मार्जिन मनी सहायता, ब्याज सब्सिडी, ऋण गारंटी और जो लाभार्थी हैं उनको प्रशिक्षण और उद्यमिता को बढ़ावा देना। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करते हैं मुख्यमंत्री आर्थिक कल्याण योजना की, तो मुख्यमंत्री आर्थिक कल्याण योजना भी आपकी 1 अगस्त 2014 को लागू की गई थी, प्रारंभ की गई थी। इसका उद्देश्य भी है जो अनुसूचित जाति के जो गरीबी रेखा के नीचे के हितग्राही हैं उनको कम लागत के उपकरण और उनको किसी कार्य को करने के लिए कार्यशील पूंजी उपलब्ध करवाना। ठीक है, इसके अलावा मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना की अगर बात करें तो ये प्रारंभ करी गई थी 2016-17 में। इसका उद्देश्य भी था समाज के जो अनुसूचित जाति वर्ग के लिए स्वयं का उद्योग या कोई भी सेवा उद्यम स्थापित करने के लिए बैंकों के माध्यम से ऋण उपलब्ध कराना। इसके अंतर्गत हितग्राहियों को मार्जिन मनी सहायता, ब्याज अनुदान, ऋण गारंटी और प्रशिक्षण का लाभ भी शासन के द्वारा दिया जा रहा है। पांचवी जो योजना है आपकी वो है मुख्यमंत्री कौशल संवर्धन योजना और मुख्यमंत्री कौशल, ये मुख्यमंत्री कौशल्या योजना है एक्चुअल में, कौशल्या। ठीक है, तो ये 11 मई 2017 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा पूरे मध्य प्रदेश के इक्यावन जिलों में एक साथ इसका शुभारंभ किया गया था। तब 2017 में टोटल इक्यावन जिले थे मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो इक्यावन जिलों में ये एक साथ लागू करी गई थी, ठीक है। इस, इसमें जो कौशल संवर्धन योजना है, यह युवाओं को रोजगारोन्मुखी प्रशिक्षण देकर रोजगार उपलब्ध कराता है और मध्य प्रदेश शासन द्वारा मध्य प्रदेश कौशल संवर्धन मतलब ये कराने के लिए मुख्यमंत्री कौशल संवर्धन और कौशल्या योजना लागू करी गई है। मतलब उनको रोजगार प्रशिक्षण देकर रोजगार उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है। इसके अलावा प्रदेश सरकार के द्वारा महिलाओं को प्रशिक्षित करने, उनको स्वावलंबी बनाने के लिए मुख्यमंत्री कौशल्या योजना भी प्रारंभ की गई है। इसका मुख्य उद्देश्य रोजगार तथा स्वरोजगार प्राप्त करने के लिए महिलाओं को आवश्यक कौशल प्रदान करना, गैर परंपरागत क्षेत्रों में कौशल प्रदान कर महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित करना और महिलाओं की रोजगार के अवसर में वृद्धि करना है। इसके अंतर्गत प्रतिवर्ष दो लाख महिलाओं को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य भी निर्धारित किया गया है, ठीक है। मतलब प्रतिवर्ष दो लाख महिलाओं को इसमें प्रशिक्षण दिया जाता है। तो ये पूरी जानकारी हो जाएगी आपकी योजनाओं से संबंधित। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले में पुलिस प्रशिक्षण केंद्र की शुरुआत की जाएगी? तो ये दतिया है आपका, जहां पे पुलिस प्रशिक्षण केंद्र की शुरुआत की जाएगी। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के जो गृह मंत्री हैं डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, इन्होंने दतिया में प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत 200 हितग्राहियों को तीसरी किश्त के रूप में एक करोड़ रुपए की राशि का वितरण किया है। साथ में इन्होंने ही बताया कि दतिया को धार्मिक क्षेत्र के साथ साथ पर्यटन के क्षेत्र के रूप में भी विकसित किया जाना है। साथ ही दतिया में एक पुलिस प्रशिक्षण केंद्र की शुरुआत भी करी जाएगी, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में सीनियर नेशनल सेलिंग चैंपियनशिप 2020 आयोजित की गई, इससे संबंधित सत्य कथन का चुनाव करें। तो पहला है सीनियर नेशनल सेलिंग चैंपियनशिप 2020 नागपुर में आयोजित की गई, ये गलत है, ये आपकी मुंबई में आयोजित की गई है। इस चैंपियनशिप में Madhya Pradesh water sports sailing academy की खिलाड़ियों ने तीन स्वर्ण और दो रजत पदक जीते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। मतलब ये स्टेटमेंट आपका गलत है, ये स्टेटमेंट आपका सही है। हर्षिता तोमर, सोनू जाटव, एकता यादव, रविंद्र शर्मा और रितिका दांगी ने मध्य प्रदेश को पदक दिलाए हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। यहाँ पे अब पूरा डिटेल में मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअल में मुंबई में जो याटिंग एसोसिएशन ऑफ इंडिया है, ठीक है, उसके द्वारा Y A I, Y A I yachting association of India senior national sailing championship 2020 का आयोजन किया गया, जिसमें मध्य प्रदेश के जो वाटर स्पोर्ट्स सेलिंग अकादमी, चलिए कमेंट करके बताएं Madhya Pradesh water sports sailing academy कहाँ है और इसकी स्थापना कब की गई थी, कमेंट करके जरूर बताइए। इनके जो खिलाड़ी हैं, इस अकादमी के जो खिलाड़ी हैं, खासतौर पर महिला खिलाड़ी, उन्होंने तीन स्वर्ण और दो रजत पदक इसमें जीते हैं, ठीक है, मतलब महिला ज्यादा हैं। यह प्रतियोगिता Indian naval watermanship training centre Mumbai में 21 से 27 नवंबर 2020 तक आयोजित की गई थी और इसमें सीनियर नेशनल सेलिंग चैंपियनशिप का जो लेजर रेडियल इवेंट है उसमें हर्षिता तोमर ने ठीक है, हर्षिता तोमर नाम याद रखें, काफी इंपॉर्टेंट है ये नाम, ठीक है। हर्षिता तोमर हो गया, मुस्कान करार हो गया, ये सारे जो नाम हैं आपको, ऐश्वर्या प्रताप सिंह हो गए, ठीक है, ये चिंकी यादव हो गए, ये मतलब जो फेमस नाम है ये आपको याद रखने होंगे, ठीक है। इन्होंने मध्य प्रदेश को स्वर्ण पदक दिलाया है लेजर रेडियल इवेंट में, ठीक है, ये गोल्ड हो गया यहाँ पर आपका। इसके बाद प्रतियोगिता का 49 ईयर एफएक्स इवेंट जो है उसमें एकता यादव और रितिका दांगी की जोड़ी ने मध्य प्रदेश के लिए एक स्वर्ण पदक अर्जित किया, तो ये दूसरा गोल्ड यहाँ पर हो जाता है मध्य प्रदेश के लिए। इसके अलावा शीतल वर्मा और वंशिका परिहार की जोड़ी ने रजत पदक इसमें दिलाया है, तो एक आपका ये सिल्वर यहाँ पर हो जाता है। ऐसी four seventy mixed class event जो है इसमें श्रद्धा वर्मा और मुरैना की रविंद्र शर्मा की जोड़ी ने एक स्वर्ण पदक दिलाया है, तो ये आपका तीसरा गोल्ड यहाँ पर हो जाता है। इसके अलावा उमा चौहान और अकादमी के पूर्व खिलाड़ी हैं डिंडौरी के सोनू जाटव, इनकी जोड़ी ने मध्य प्रदेश को रजत पदक रजत पदक दिलाया है। तो कुल मिला के दो सिल्वर आपके हो जाएंगे, तो तीन गोल्ड मेडल मध्य प्रदेश को इसमें मिले हैं और दो सिल्वर मेडल मध्य प्रदेश को इसमें प्रतियोगिता के अंदर अभी तक मिले हैं। अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग द्वारा जबलपुर संभाग के कितने ग्रामों की नल जल प्रदाय योजनाओं के लिए छप्पन करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है? तो जबलपुर के कुल छह जिलों के लिए, ठीक है, आपको पता है मध्य प्रदेश का जो जबलपुर है उसमें टोटल आठ जिले हैं, उनमें से छह जिलों के लिए आ, कटनी, मंडला, डिंडोरी, छिंदवाड़ा, बालाघाट और सिवनी, इन छह जिलों के लिए अड़सठ ग्रामीण नल जल प्रदाय योजनाओं के लिए छप्पन करोड़ अड़तालीस लाख अठहत्तर हजार रुपए की मंजूरी कुल दी गई। मतलब आप ऐसे याद रख सकते हैं इसको साढ़े छप्पन करोड़, ठीक है, साढ़े छप्पन करोड़ के हिसाब से अगर याद रखोगे तो ज्यादा सही रहेगा, अगर ये राशि आपसे कभी पूछ ली जाती है। वैसे इस प्रकार की राशि जनरली नहीं पूछी जाती है, आपसे जनरली अगर पूछा जाएगा तो जिला पूछा जाएगा, जहां राशि इंपॉर्टेंट है वहां मैं आपको बता दूंगा कि यहाँ राशि आपको याद रखनी है। तो कुल मिला के ये छह जिलों में, जबलपुर संभाग के छह जिलों में इसको मंजूरी दी गई है। अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में राज्य शासन ने प्रदेश के कर्मचारियों के लिए विशेष नगद पैकेज योजना घोषित की है, ठीक है, इससे संबंधित असत्य कथन का चुनाव करें। अब यहाँ पे देखिए असत्य कथन का चुनाव करना है। अब देखिए इस योजना का लाभ बारह हजार रुपए तक की सामग्री अथवा सेवाएं बाजार से क्रय करने पर मिलेगा। दूसरा है प्रथम एवं द्वितीय श्रेणी के अधिकारियों को छह हजार रुपये विशेष नगद पैकेज मिलेगा। तो ये कथन जो है वो असत्य हो जाता है क्योंकि ये जो राशि है वो कितनी है, चार हजार है। तृतीय श्रेणी के जो कर्मचारी उनको तीन हजार रुपये विशेष नगद पैकेज मिलेगा, तो ये भी बिल्कुल सही है। चौथा है चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को एक हजार रुपये विशेष नगद पैकेज मिलेगा, तो एक हजार नहीं है ये दो हजार है, यानी कि ये स्टेट दो स्टेटमेंट आपके गलत हो जाते हैं, दो स्टेटमेंट आपकी सही है, तो टू और फोर इसमें असत्य हो जाते हैं, टू और फोर यानी कि इसका सी आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा डिफरेंस मैंने बनाने की कोशिश करी है, जो मतलब जो क्वेश्चंस मैं ले रहा हूँ ताकि इनको थोड़ा सा टफ भी बनाया जा सके और थोड़ा सा आपको इसमें ये भी पता चले कि क्वेश्चन अलग तरीके से किस तरीके से पूछे जाते हैं।
अब देखिए पूरा डिटेल बताता हूं मैं आपको। मध्य प्रदेश राज्य शासन ने प्रदेश के कर्मचारियों के लिए चार हजार रुपए तक की विशेष नगद पैकेज योजना घोषित करी है। इस योजना के अंतर्गत अगर बाजार से बारह हजार रुपए तक की सामग्री, गुड्स एंड सर्विसेज, ठीक है, सामग्री या सेवाएं अगर क्रय करते हैं, खरीदते हैं, तो प्रथम एवं द्वितीय श्रेणी के अधिकारियों को चार हजार रुपए, तृतीय श्रेणी के कर्मचारियों को तीन हजार रुपए और चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को दो हजार रुपए विशेष नगद पैकेज मिलेगा। यह योजना केवल 31 मार्च 2021 तक लागू रहेगी, यानी नवंबर में इसको चालू करा गया है, नवंबर 2020 में, ऑलमोस्ट नवंबर खत्म पे ही है, दिसंबर आप मान सकते हैं, दिसंबर से लेकर ये टोटल मार्च तक यानी चार महीने के लिए लागू रहेगी। इस योजना का लाभ अगर लेना है तो सामग्री का जो क्रय अथवा सेवा है वो किसी रजिस्टर्ड जीएसटी वेंडर या सेवा प्रदाता से ही क्रय करना होगा, ठीक है। रजिस्टर्ड अगर जीएसटी वेंडर है या सर्विस प्रोवाइडर है तो ही सामग्री आप उससे क्रय करें अगर इस योजना का लाभ लेना है तो। ये इसकी एक प्रमुख कंडीशन है, ठीक है। इसके अलावा 12% या अधिक जीएसटी अंतर्गत आने वाली सामग्रियां सेवाएं क्रय करना होगी। ये दो कंडीशन इसमें प्रमुख हैं कि 12% से अगर अधिक जीएसटी किसी चीज पे है, अगर वो चीज अगर आप लेते हैं तो आपको इस चीज का फायदा मिलेगा, अदरवाइज इसका फायदा नहीं मिलेगा अगर ये दो कंडीशन फॉलो नहीं होती हैं तो। और तीसरी जो कंडीशन है वो है इनका जो भुगतान है वो डिजिटल होना आवश्यक है, यानी कि आपको जो भुगतान है वो फोन पे से करना होगा या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू करना होगा, यानी डिजिटली करना होगा कुल मिला के, ठीक है। अगर आप डिजिटली भुगतान करते हैं इसका, डिजिटली पेमेंट करते हैं इसका, तो ही इसका लाभ मिलेगा, अदरवाइज इसका लाभ नहीं दिया जाएगा सरकारी कर्मचारियों को। गाइस ये पूरा था आज का हमारा करंट अफेयर का वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिए, लाइक जरूर करिए वीडियो को और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए। Thank you very much.